अपराधियों के होसले बुलन परदेश से सुरक्षित आया घर पहुचने से पहले मारा कब लगेगी अपराध पर लगाम अपराधी मचा रहे कोहरा अपराधी बे लगाम हो गए हैं जमकर तांडो मचा रहे हैं लेकिन पुलिस के लिए उस पर अंकुष लगाना बहुत मुश्किल हो गया है ताजा मामला कैमूर से सामने आया है जहां मुंबई से कमा कर घर लोट रहे वेक्ति की अग्यात अपराधियों ने गोली मार कर हत्या कर दी अपराधियों ने लूट पाट भी की है गटना मुहनिया थानाशित्र की अमेट पुलिया के पास की है जहां बाईक सवार अग्यात अपराधियों ने निस्तवारदात को अंजाम दिया मुहनिया थाना शित्र की बिट्टी गाउनिवासी अलाउदीन खलीफा का 39 साल का बेटा बलिस्टर खलीफा है मिली जानकारी के अनुसार मुरितक मुंबई से खमाकर गुरुवायर की देर रात एक बची हावडा मुंबई मेल ट्रेन से उतर कर अपने रिष्टेदार के साथ बाईक से घर भिट्टी लौट रहा था तभी अमेट पुलिया के पास अग्यात अपराधियों नियोग को गोली मार दी और फरार हो गए और फुगा का लडगा कहा है यह थाने पर है घट्टा की सुछनाप्र पहुंची मुहनिया भाग तीन के जिला परिश्ट सदस्या गीता पासीन अपराधियों की गिरफतारी की मांग की है एक बलिष्टर खल रिफा थे भीटी कराने वालों थे वो बंबे से अपने घर जा रहे थे अपने गुगा के लडगा के साथ पिचा पराधियों को गोली मार दी आ परिए पोस्टमाटम के लिए सब्भेट दिया गया है वहीं मौके पर पहुँचकर पुलिस ने शब को कबजे में ले लिया और पोस्टमाटम के लिए सदर अस्पताल भीज दिया है और मामले की जहांच में जुट गई है अजीत कुमार कैमोर कर दो